Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
नमस्कार, मेरा नाम पिंटू सिंह यादव है और आप देखना शुरू कर चुके हैं NewsLIVE. दोस्तों, उत्तर प्रदेश से अब तक की सबसे बड़ी खबर सामने आई है जिसको लेकर सियासत में एक नया भूचाल शुरू हो गया है। जी हां, बात करें तो 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष को एक बड़ा झटका लगा है। वो झटका क्या है तो वहीं गाजीपुर लोकसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी नहीं बल्कि ओम प्रकाश राजभर की पार्टी सुभाषपा चुनावी मैदान में उतरने वाली है और अखिलेश यादव और मायावती को मात देने के लिए ओम प्रकाश राजभर जो हैं वो कहीं ना कहीं दहाड़ते नजर आने वाले हैं। और Afzal ANSARI के लिए बड़ी चुनौती ओम प्रकाश राजभर के जो बेटे हैं यानी कि अरुण राजभर बनने वाले हैं। पूरा मामला क्या है, चलिए जानने का प्रयास करते हैं। जी हां, बात करें तो 2024 लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष को एक बड़ा झटका लग गया है। जी हां, बात करें तो यूपी में सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के प्रमुख ओम प्रकाश राजभर एक बार फिर से एनडीए में शामिल हो गए हैं। उन्होंने दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की है, उसके बाद गठबंधन में शामिल होने का ऐलान कर दिया है। अमित शाह ने ट्वीट किया और कहा है कि ओम प्रकाश राजभर जी से दिल्ली में भेंट हुई और उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन में आने का निर्णय लिया है। मैं उनका एनडीए परिवार में स्वागत करता हूं। राजभर जी के आने से उत्तर प्रदेश में एनडीए को मजबूती मिलेगी और मोदी जी के नेतृत्व में एनडीए द्वारा गरीबों और वंचितों के कल्याण हेतु किए जा रहे प्रयासों को और भी बल मिलेगा। वहीं बात करें तो सुभाषपा प्रमुख ओम प्रकाश राजभर ने एनडीए गठबंधन में शामिल होने पर बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि हमने 14 जुलाई को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की और विभिन्न मसलों पर चर्चा की। 2024 का चुनाव एक साथ लड़ने का फैसला किया है। हमें साथ लेने के लिए पीएम मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, सीएम योगी आदित्यनाथ को धन्यवाद देना चाहता हूं। वहीं बात करें तो माना यह जा रहा है कि ओम प्रकाश राजभर ने एनडीए में आने से पहले बड़ा प्लान तैयार किया है और बड़ा प्लान तैयार यह है कि 2 लोकसभा सीट उनको 2024 में चाहिए, तो वहीं अगर बिहार से संभावनाएं बनती है तो एक सीट बिहार से भी मांगने का जो दायित्व है वो ओम प्रकाश ने निभाया है। तो वहीं उनके बेटे जो अरुण राजभर हैं उनको सुभाषपा के टिकट पर गाजीपुर सीट से उपचुनाव लड़वाना चाहते हैं। यहाँ बीजेपी उन्हें समर्थन दे सकती है, तो वहीं ओपी राजभर के यूपी सरकार में मंत्री बनने की भी चर्चा है। यानी कि यह अब स्पष्ट हो गया कि भैया गाजीपुर का जो उपचुनाव होगा उसमें भारतीय जनता पार्टी नहीं बल्कि ओम प्रकाश राजभर की पार्टी सुभाषपा। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि राजभर के बेटे अरुण राजभर चुनावी मैदान में ताल ठोकेंगे। बाकी आपको क्या लगता है, क्या वहां से गाजीपुर से जीत पाएंगे? ये अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। धन्यवाद।